Hello everyone, welcome to Splendid Moms. कैसे हैं आप सब? प्रीवियस वीडियो में हमने helping verbs के बारे में जाना था। इस तरह के वर्ड्स जो इंग्लिश सेंटेंस में होते हैं जिनका कोई मीनिंग नहीं होता, but they are important to frame the sentence in English. Grammatically sentence को करेक्ट करने के लिए इन सारी helping verbs की जरूरत होती है। बच्चे class1 में is, am, are, have, has सीखते हैं। क्लास 2 में जब आते हैं इस तरह के helping verbs do, does भी बच्चे सीखते हैं, साथ ही गो एंड goes का डिफरेंस भी बच्चे सीखते हैं। तो एक सेंटेंस में बच्चों को डू किस तरह से यूज करना है, Does किस तरह से यूज करना है, गो और goes किस तरह से यूज करना है, ये बच्चे क्लास 2 में सीखते हैं। इसी का डिफरेंस हम आज इस वीडियो के थ्रू जानेंगे। ये सारी चीजें जो बच्चे english grammar में सीखते हैं class1, क्लास 2, क्लास 3 में, ये सब इंपॉर्टेंट होती है, जहाँ पे बच्चे एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर किस तरह से फॉर्म करना है ग्रामेटिकली वो सीखते हैं। देखिए इज, एम, आर कितना इंपॉर्टेंट होता है class1 में। बच्चा अगर इज के बजाय आर लिखेगा, शी इज राइटिंग के बजाय शी आर राइटिंग लिखेगा तो कितना गलत साउंड करता है। बेसिक इंग्लिश की जो सेंटेंस है वो गलत हो जाती है। तो ये सारी चीजें बहुत सिंपल होती है बट समझाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इनका यूसेज समझाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं और वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। सो, पहले बात करते हैं do, does और उसी के साथ डिड के बारे में भी हम जानेंगे। Do, does and did. Do मतलब होता है करना, यानी किसी भी काम को करना। जैसे कि न्यूज़पेपर पढ़ना एक काम होता है। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आप कहोगे आई डू रीड न्यूज़पेपर। अगर आप किसी और के बारे में बात कर रहे हो कि वो भी वो काम करता है तो आप कहोगे शी डज रीड न्यूज़पेपर। अगर आपको क्वेश्चन करना है तो आप पूछोगे डू यू रीड न्यूज़पेपर। इसी तरह से अगर आप पास्ट टेंस में बात करेंगे तो आप डिड का यूज करेंगे, she did read newspaper. So do, does, did जो है ना, किसी काम को करने के रिलेटेड आपको सेंटेंस बोलना है या क्वेश्चन पूछना है उसी काम के रिलेटेड, आप डू, डज, डिड यूज कर सकते हैं। यूसेज देखिए, most of the time do and does जो है क्वेश्चन फ्रेम करने के लिए यूज होते हैं। जैसे कि मैंने कहा क्या तुम न्यूज़पेपर पढ़ती हो, डू यू रीड न्यूज़पेपर, इस तरह से। तो सब्जेक्ट के साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि डू यूज करना है या डज यूज करना है। मैंने यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है आई, यू, वी, दे के साथ डू यूज करते हैं, देन बाकी का सेंटेंस आपको लिखना होता है विथ वर्ब, यानी जो काम के बारे में आप बात कर रहे हैं उसके रिलेटेड बाकी का सेंटेंस आएगा। देन ही, शी, इट के साथ डज आएगा। नाउन अगर प्लूरल है, मोर देन वन है तो डू आएगा, सिंगुलर नाउन के लिए डज आएगा। एग्जाम्पल, सिंपल से एग्जाम्पल यहाँ पे है। सी, अगर आप क्वेश्चन पूछ रहे हो डू यू हैव अ पेन, अगर आप पूछ रहे हो आप क्या आपके पास पेन है, डू यू, क्योंकि यू के साथ डू आता है। अगर आप वी कहोगे so do we have a pen question mark, do they have a pen question mark, इस तरह के क्वेश्चन होते हैं with do using I, you, we, they.
इसी तरह से Does he she it के साथ आता है। Does he have a pen, क्या उसके पास पेन है? Does he have a pen, does she have a pen. या फिर अगर आप सिंगुलर नाउन के बारे में बात कर रहे हैं, एक लड़की है रोमा, अगर आप उसके बारे में बात कर रहे हो, does Roma have a pen, तो आपको याद रखना है आई यू वी दे के साथ डू आएगा एंड ही she it के साथ डज आएगा। ये है question framing using do and does. साथ ही do and does simple present tense की जो सेंटेंस होती है जो हम रेगुलरली बोलते हैं उसमें भी यूज होते हैं। क्वेश्चन बोलते वक्त do and does in the beginning of the sentence आएंगे, बट जो रेगुलर सिंपल प्रेजेंट टेंस की सेंटेंस होती है उसमें बीच में आएंगे सब्जेक्ट के बाद। सिंपल प्रेजेंट टेंस की सेंटेंस किस तरह की होती है? अगर आप कोई काम है जो आप रेगुलर करते हो, जैसे कि हम हमेशा खाना खाते हैं, हम रोज खाना खाते हैं, हम रोज पढ़ते हैं, तो इस तरह की सेंटेंसेस को सिंपल प्रेजेंट टेंस कहते हैं। जैसे कि I eat, I go to school, I work hard, I go to gym. तो ये रेगुलर सिंपल प्रेजेंट टेंस की सेंटेंस होती है। एक ऐसा काम जो रेगुलरली आप करते रहते हैं, ऐसा नहीं कि आपने पहले करके छोड़ दिया या फिर आप फ्यूचर में करोगे, आप डेली करते हो, तो उस तरह के सेंटेंसेस को हम सिंपल प्रेजेंट टेंस सेंटेंस कहते हैं। और साथ ही अगर आप पास्ट टेंस में बात कर रहे हो इन्हीं सब्जेक्ट्स के साथ आपको डिड यूज करना है। जैसे कि आई डू माई होमवर्क, मैंने यहाँ पे लिखा है example, I do my homework every day. ये एवरी डे का काम है, हम रेगुलरली होमवर्क करते हैं, तो I do my homework every day, subject I है यहाँ पर। इसी तरह से अगर आप ही she it use करोगे तो you have to use does, she does her homework every day. ये सिंपल प्रेजेंट टेंस की सेंटेंस है, she does her homework every day. अगर आप पास्ट टेंस में बात कर रहे हैं तो you have to use did, I did my homework yesterday. Every day, yesterday, ये आपको, अ, टाइम या टेंस के बारे में बताता है कि ये काम हम रेगुलर कर रहे हैं या हमने ऑलरेडी कर दिया है, एवरी डे एंड येस्टरडे। तो इस तरह से आपको याद रखना है सब्जेक्ट के साथ, कौन से सब्जेक्ट के साथ आपको डू यूज करना है या डज यूज करना है। इस तरह का टेबल स्ट्रक्चर फॉर्म करके आपको, अ, रखना चाहिए सो दैट आपको याद रहे कि कौन से सब्जेक्ट के साथ डू और डज लिखना होता है। Then coming to go and goes. Go and goes, go मतलब कहीं पर जाना, तो आप आई यू वी दे ये जो सब्जेक्ट है इसके साथ आप गो यूज करोगे। This is very simple, यहाँ पे क्वेश्चन फ्रेम करना इस तरह का कुछ नहीं है। ओनली सिंपल प्रेजेंट टेंस की जो सेंटेंस होती है जहाँ पे आप कहीं जाने के बारे में बात कर रहे हैं तो आप गो एंड गोस यूज करोगे। सब्जेक्ट आपको याद रखना है, आई यू वी दे के साथ गो आएगा, ही she it के साथ गोज आएगा। नाउन अगर प्लूरल है, एक से ज्यादा लड़का या एक से ज्यादा लड़की, अ, के बारे में आप बात कर रहे हैं तो आप गो यूज करोगे। अगर आप सिंगुलर नाउन के बारे में आप बात कर रहे हो तो आप गोस यूज करोगे। एग्जाम्पल यहाँ पे है, I go to gym every day, he goes to gym every day. So do does go goes, ये चीजें बच्चे क्लास 2 में सीखते हैं english grammar में। यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज है, आप देख सकते हैं, सेंटेंस है, ये मेरे बेटे की इंग्लिश की Grammar टेक्स्ट बुक है। यहाँ पे देखिए sentences with respect to do and does है। She do और does not like to eat fruit. So मैंने बताया था आपको शी, ही और इट के साथ Does लिखना होता है। So she does not like to eat fruit, है ना। तो इस तरह से सेंटेंसेस होती हैं जो बच्चे को सॉल्व करनी होती है। इवन एग्जाम में भी इसी तरह की सेंटेंसेस आएंगी। See, we go to market every week, they go to park today. तो इस तरह से go, goes, do, does का यूसेज आप सिखाइए। बस थरो कराने के लिए आप टैबुलर फॉर्म में इस तरह से सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के साथ जो यूज होता है वो लिख कर रखिए, सो दैट आसानी से उनको याद हो जाए। सो ये था आज का video about do, does, did, go and goes. I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। हेल्पफुल लगा तो जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.